तो दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए पांच ऐसे इंपॉर्टेंट टर्म्स लेकर आया हूं जो कि घर के Construction में बहुत ही कॉमनली यूज़ होता है, जैसे कि joggle, lap length, development length, bend deduction, staggered bar. So ये पांच ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही कॉमन टर्म है जो कि घर के Construction में यूज़ होता है। चलो मैं एक बाय एक करके आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि क्या होता है। देखो सबसे पहला टॉपिक अपना जॉगल। जॉगल देखो क्या होता है। देखो ये मान के चलो कि ये कॉलम का स्टील बार्स है, ठीक है। कॉलम से नीचे से हमने स्टील बार इरेक्ट किया, ये यहाँ पे आके ये ख़त्म हो गया, ठीक है। फिर अब हमें और ऊपर लेके जाना है अभी, और भी मान लो स्टोरीज और भी फ्लोर्स, अ, हमें और भी बनाना है, ठीक है, कंस्ट्रक्ट करना है। तो अब ऑब्वियस सी बात है इस सरिये को हम लोग बढ़ाने के लिए जो नीचे से जो आ रहा था ये वाला जो सरिया था, इसको हम लोग इंक्रीज़ करने के लिए ओवरलैपिंग देंगे, ठीक है। तो ओवरलैपिंग जब देते हैं तो यहाँ पे देखो ओवरलैपिंग का क्या तरीका होता है। देखो मैं एक बात और बता दूं आपको, ये लैप लेंथ और जॉगल दोनों एक साथ आपको एक्सप्लेन कर देता हूं क्योंकि इसमें ही दोनों चीज़ें एक्सप्लेन हो जाएगी, ठीक है। ये लैप लेंथ हो जाएगा अपना, ये जॉगल हो जाएगा, दोनों चीज़ एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहले जॉगल समझ लो कि क्या होता है, फिर उसके बाद मैं आपको लैप लेंथ भी समझा दूंगा, ठीक है। तो देखो जॉगल ऐसे रहता है कि जब नीचे का सरिया ऊपर की तरफ बढ़ा और ये आके ख़त्म हो गया, फिर उसके बाद क्या करते हैं हम लोग साइड से एक लैप दे देते हैं, ठीक है। लैप देने के बाद क्या करते हैं कि हम यहाँ पे एक स्लाइड सी बेंडिंग देते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख रहे हो, ये जो है, ठीक है, ये जो बेंडिंग देते हैं इसी को कहते हैं जॉगल, इसी को कहते हैं जॉगल। और इसकी वैल्यू कितनी होती है, इसकी लेंथ कितनी होती है, इसकी लेंथ होती है, इसका फॉर्मूला होता है ज़ीरो पॉइंट फोर टू डी। ये डी का वैल्यू क्या रहता है, देखो डी का वैल्यू हमेशा जो भी सरिया है, जो ऊपर का जो सरिया है उसी का हम वैल्यू लेते हैं। ये मान लो हमारा सिक्सटीन एम एम का बार है, ठीक है, और ये मान लो ट्वेंटी एम एम का बार है, तो हम लेंगे सिक्सटीन एम एम के बार को, ठीक है, zero point four two cross sixteen. ये जितना भी एम एम आएगा उतना एम एम ये आपका जॉगल यहाँ पे, अ, दिया जाएगा, ठीक है। तो जॉगल जो स्लाइड सी जो बेंडिंग होती है उसको कहते हैं जॉगल। और lapping length, दूसरा था lapping length, ठीक है। अब देखो लैप लेंथ क्या होता है, जो नीचे से जो सरिया आया हमने उसको एक्सटेंड करने के लिए हमने कुछ पोर्शन, ये वाला देखना, यहाँ से ये वाला पोर्शन, ठीक है, ये इतना जो पोर्शन था हमने एक्स्ट्रा स्टील का इसके ऊपर ओवरलैप किया, मतलब एक सरिया को दूसरे सरिया के ऊपर चढ़ाया, ठीक है। ये नीचे एक सरिया था, हमने उसके ऊपर एक दूसरा सरिया इधर वाला चढ़ाया, ठीक है। सो ये जो हम लोग चढ़ाते हैं एक दूसरे के ऊपर और फिर इसके बाद जो बाइंडिंग कर देते हैं, तो इसी को कहते हैं हम लोग लैप लेंथ। तो ये जो हमारा जो लेंथ है, यहाँ से, यहाँ से ऐसे देखो, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ तक, ये हो गया अपना, ये हो गया अपना लैप लेंथ, ठीक है। इतना हो जाता है अपना लैप लेंथ, ठीक है। मतलब यहाँ से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक इसको कहेंगे लैप लेंथ, ठीक है। देखो साइड पे ना जनरली दिया रहता है फोर्टी सिक्स डी या फिर फोर्टी एट डी या फिर फिफ्टी डी, कहीं कहीं पे फिफ्टी टू डी भी दिया जाता है, ठीक है।
मोस्ट प्रोबेबली अगर आर्किटेक्चरल ड्राइंग में अगर नहीं दिया हुआ है कि कितना आपको ओवरलैपिंग लेंथ रखना है तो आप 50 डी कंसिडर करके चलना, ठीक है, 50 क्रॉस डी। और इसमें भी डी कौन सा रहेगा, डी रहेगा इसमें 50 क्रॉस 16 वाला, मतलब ऊपर वाला सरिया, जो भी ऊपर वाला सरिया होगा वही लैप लेंथ रहेगा। नीचे वाले स्टील से अपने को मतलब नहीं रहता, ऊपर वाले स्टील से ही लैपिंग करते हैं, ठीक है। जॉगल में भी जो डी है ऊपर के स्टील बार से, और जो lapping length में भी जो डी है वो भी ऊपर वाले स्टील बार से, ठीक है। और अब देखो तीसरा टॉपिक है अपना डेवलपमेंट लेंथ। देखो डेवलपमेंट लेंथ को मैं बता रहा हूँ आपको। हम्म, देखो डेवलपमेंट लेंथ, ये मान लो कि एक हमारा कॉलम है, ठीक है, ये कॉलम हो गया अपना जो कि कंटिन्यूअस है नीचे की तरफ भी और ऊपर की तरफ भी कंटिन्यूअस है, यहाँ भी नीचे ऊपर की तरफ कंटिन्यूअस और नीचे की तरफ कंटिन्यूअस, ठीक है। और ये हो गया अपना स्टील बार की, ये वाला हो गया अपना बॉटम वाला स्टील बार, ठीक है। और ये है टेंशन जोन, सबको ही जानते हैं बीम के नीचे टेंशन जोन होता है, ये अपना बीम है, ठीक है। ये वाला कॉलम है साइड वाला, बीच वाला बीम है, नीचे टेंशन जोन होता है और ऊपर कंप्रेशन जोन होता है, हम लोग सबको ही जानते हैं, ठीक है। सो अब ऐसे ये, ये हमारा स्टील बार है, ये नीचे वाला स्टील बार और ये टॉप वाला स्टील बार, ठीक है। देखो अब क्या होता है कि कॉलम के इस पोर्शन से, एक सेकेंड, कॉलम के जो हमारा जो कॉलम का जो ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है हमारा कॉलम का, दोनों साइड में, दोनों ही साइड में, यहाँ से अब यहाँ से जो भी स्टील बाहर की तरफ एक्सटेंड करता है, यहाँ से जो भी इतना स्टील जो बाहर की तरफ एक्सटेंड किया है, ठीक है, ऊपर वाले बार के लिए मैं अभी आपको बता रहा हूँ, तो इसको हम कहते हैं डेवलपमेंट लेंथ, ठीक है। और नीचे वाला भी जो स्टील बार जो यहाँ से एक्सटेंड किया ऊपर की तरफ, उसको भी कहेंगे डेवलपमेंट लेंथ, ठीक है। यहाँ से भी जो ऐसे एक्सटेंड करता है इसको भी कह रहे हैं डेवलपमेंट लेंथ, यहाँ से राइट साइड से, और फिर इधर से नीचे से जो ऊपर की तरफ गया उसको भी हम लोग कहेंगे डेवलपमेंट लेंथ, ठीक है। डेवलपमेंट लेंथ होता कितना है, जनरली हम लोग फिफ्टी डी ही दे के चलते हैं, ठीक है। लैप लेंथ हो या फिर ओवर डेवलपमेंट लेंथ हो, सबको ही हम लोग फिफ्टी डी रख के कंसिडर करके चलते हैं, ठीक है। अगर आर्किटेक्चरल ड्राइंग में बताया नहीं गया है तभी, अगर आर्किटेक्चरल ड्राइंग में अगर मान लो आपको बोल देगा कि फोर्टी एट डी आपको कंसिडर करना है, ठीक है, फोर्टी एट डी, तो आप फोर्टी एट डी कंसिडर करेंगे, ना कि फिफ्टी डी, ठीक है। तो और देखो डेवलपमेंट लेंथ देने का पर्पस क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है कि पर्पस क्या होता है डेवलपमेंट लेंथ देने का। डेवलपमेंट लेंथ देने का पर्पस होता है कि आपस में स्टील बार एक दूसरे को ऐसे करके पकड़ ले, ठीक है। आपस में जब ऐसे करके एक दूसरे को पकड़ लेगा ना स्टील बार, तो उससे क्या होता है कि जब इसके ऊपर टेंशन आएगा, जब इसके ऊपर लोड आएगा, तो ऑब्वियस सी बात है कि बीम का शेप कुछ इस तरीके का होगा। हम लोग सबको ही पढ़े हैं स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में कि बीम का शेप थोड़ा सा नीचे की तरफ झुक जाता है, राइट, बीच से नीचे की तरफ आ जाता है, डिफ्लेक्शन आ जाता है इसमें, ठीक है। तब जब इस तरीके से झुकेगा तो बीम जब एक दूसरे को ऐसे पकड़े रहेगा ना, तो बीम के, बीम में क्रैक आने का चांस ना कम हो जाता है। और जब अगर अपना स्टील बार अगर खुला रहेगा इस तरीके से, अगर मान लो सिर्फ मैं स्टील बार को, जैसे ये कॉम अब मैं आपको बता रहा हूँ ऐसे देखो, अगर सिर्फ यहाँ पे ऐसे देख लो कि मान लो ये वाला पोर्शन नहीं होता, मान लेते हैं कि अभी ये वाला पोर्शन नहीं होता, ठीक है, ये वाला पोर्शन नहीं होता साइड वाला, सिर्फ अपना स्टील बार यहाँ से आके ऐसे सीधा सीधा रह जाता, तो इस केस में क्या होता है कि स्टील बार सीधे सीधे बाहर नीचे की तरफ खिंच जाता, और जब ये बंधा हुआ है तो क्या है कि स्टील बार खिंचता नहीं है, मतलब खुलता नहीं है, तो इसकी वजह से क्या बीम में क्रैकिंग नहीं आती है, बीम का कोई फेलियर नहीं होता है। अगर बंधा हुआ रहेगा तो कोई फेलियर आने का चांस बहुत कम हो जाता है, और अगर खुला हुआ रहेगा तो फेलियर आने का चांस बहुत ही इंक्रीज हो जाता है। इसीलिए डेवलपमेंट लेंथ प्रोवाइड करना बहुत ही ज़रूरी होता है अपने बीम में, क्योंकि अपना स्ट्रक्चर इससे सेफ हो जाता है, ठीक है, स्ट्रक्चर अपना इससे बहुत ही सेफ रहता है। अब देखो ये भी टॉपिक हो गया। अब चौथा पॉइंट पे आते हैं कि बेंड डिडक्शन। देखो बेंड डिडक्शन को आप ऐसे समझो, जब भी स्टील बार्स को मोड़ा जाता है, ये अपना स्टील बार है, मान लेते हैं कि ये स्टील बार है, ठीक है, सिक्सटीन एम एम का है मान लेते हैं, ठीक है। अब देखो मोड़ने का इसको तरीका होता है ना कि हम स्टील बार को ऐसे करके 45 डिग्री पर हम ऐसे मोड़ सकते हैं, ठीक है। 45 डिग्री का जब आप बेंड दोगे तो कितना आता है इसमें एक्सटेंशन। देखो जब भी हम लोग स्टील बार को मोड़ते हैं ना तो थोड़ा सा साइज़ में बढ़ता है, ठीक है, वो साइज़ में थोड़ा सा बढ़ जाता है। जब भी आप जैसे ही मोड़ोगे ना आप साइज़ बढ़ता है उसका, ठीक है। तो एक एवरेज हम मान के चलते हैं कि जो साइड पे जो देखा जाता है कि किस किस तरीके से अपने सरिया को मोड़ सकते हैं, तो 45 डिग्री हो गया, 90 डिग्री हो गया, 135 डिग्री हो गया और 190 डिग्री हो गया, ठीक है। 90 डिग्री पे कितने का बेंड आता है, टू डी का, ठीक है। मतलब ये सिंपल फॉर्मूला है, आपको ये सिंपल फॉर्मूला याद रखना है बस कि जब 45 डिग्री का बेंड होगा तो वन डी का एक्सटेंशन आता है, जब 90 डिग्री का बेंड होगा तो टू डी का एक्सटेंशन आता है, जब 135 डिग्री पे बेंड करेंगे तो थ्री डी का एक्सटेंशन, और 190 डिग्री पे बेंड करेंगे तो फोर डी का एक्सटेंशन आता है स्टील बार में। डी क्या है इसमें, तो जो भी डायमीटर का आपका स्टील बार था, अगर सिक्सटीन एम एम है तो सिक्सटीन से मल्टीप्लाई कर देना, अगर ट्वेंटी एम एम है तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देना, अगर ट्वेंटी फाइव एम एम है तो ट्वेंटी फाइव एम एम से मल्टीप्लाई कर देना। देखो मान के चलते कि ये वाला जो स्टील बार था ट्वेंटी फाइव एम का है, ठीक है, ट्वेंटी फाइव एम एम का ये। अगर मान लेते हैं हम कि हम 90 डिग्री पे मोड़ रहे हैं उसको, जैसे कि राफ्ट के फाउंडेशन में हम लोग करते हैं कि 90 डिग्री पे अपने स्टील बार्स को मोड़ते हैं ऐसे, राइट, बॉटम बार हो गया ये, और ये ऐसे करके अपना टॉप बार हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग मोड़ते हैं उसको, लगाते हैं, ठीक है। तो 90 डिग्री का बेंडिंग आता है, ये वाला बेंड 90 डिग्री का बेंड हो गया, यहाँ पे 90 डिग्री का बेंड आ गया। तो 90 डिग्री में क्या होता है कि हम लोग का टू डी का एक्सटेंशन आता है, तो two cross twenty five, twenty five का मतलब हो गया यहाँ पे फिफ्टी एम एम, ठीक है, मतलब फिफ्टी एम एम का एक साइड के वजह से एक्सटेंशन आया है, ठीक है। अभी हम लोगों ने दो साइड बेंडिंग किया है, एक ये साइड और दूसरा ये साइड, तो टू से इसको ही मल्टीप्लाई कर देंगे, फिफ्टी क्रॉस टू कर देंगे इसको भी, तो फिफ्टी क्रॉस टू किया तो हंड्रेड एम एम का।
यानी हमने जब 90 डिग्री का बेंड दिया है स्टील बार में तो 100 एम एम की एक्सटेंशन आ गई है, ठीक है। अब आती है बात अपने पांचवें पॉइंट की, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, staggered बार। देखो लोग अक्सर और बेशतर गलती करते हैं staggered बार को लगाने में, लेकिन मैं जो चीज़ बता रहा हूँ इसमें staggered बार के बारे में ज़रूर से आप इसको ध्यान रखना और ज़रूर से इसको सही तरीके से लगवाना, बहुत ज़रूरी होता है ये साइड पे इसको सही से लगवाना, ठीक है। तो देखो staggered बार में ये होता है कि जैसे कि हम लोग का मान लेते हैं कि ये एक कॉलम है, ठीक है, और उसका ये एक साइड का फेस है। कॉलम में टोटल आठ सरिया है, चार सरिया हम लोग सामने से देख रहे हैं, चार सरिया उस साइड है, ठीक है। तो अभी क्या रहता है कि हम लोग staggered बार में जो स्टील की जो प्लेसिंग होती है वो डिफरेंट पोजीशन पे प्लेस करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे जो हमारा हम लोग कट लेंथ ऐसा देखो इसमें रखते हैं ना staggered बार में कि नीचे से जो हमारा सरिया आएगा, ठीक है, वो कुछ सरिया डिफरेंट पोजीशन पे रहेगा। जैसे कि आप देखो ये यहाँ पे नीचे से आया और इसकी ओवरलैपिंग यहाँ पे हुई, राइट। ये जो ओवरलैपिंग हुआ है इसका, ये इस पोर्शन पे हुआ है, ठीक है। दूसरा ओवरलैपिंग इस पोर्शन पे हुआ है, तीसरा ओवरलैपिंग इस पोर्शन पे हुआ है, चौथा ओवरलैपिंग इस पोर्शन पे हुआ है, ठीक है। <clears throat> तो देखो इसमें क्या हुआ कि एक तो हमारा जो ओवरलैपिंग है वो इस पोर्शन पे रहा, ठीक है, वो इस इस पोजीशन पे रहा, और दूसरी जो अपनी ओवरलैपिंग है वो अपनी ओवरलैपिंग इस पोजीशन पे रही, ठीक है। अभी देखो ओवरलैपिंग की वजह से क्या होता है ना, ओवरलैपिंग की वजह से क्या होता है कि एक वीक जोन क्रिएट होता है, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे एक अपना वीक जोन क्रिएट हो गया है, ठीक है। ओवरलैप दिया हम लोग तो यहाँ पे एक वीक जोन क्रिएट हुआ और फिर यहाँ पे भी एक वीक जोन क्रिएट हुआ, ठीक है। <clears throat> तो ये जो वीक जोन क्रिएट हुआ है किसकी वजह से हुआ है, इस ओवरलैपिंग की वजह से हुआ है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया कि इस हम लोगों ने क्या किया कि सारे सरिया को ना अलग-अलग जगह पे ओवरलैपिंग दिया है। अगर एक वीक जोन क्रिएट हुआ तो एक स्ट्रॉन्ग जोन क्रिएट हुआ। स्ट्रॉन्ग जोन क्यों? क्योंकि ये हमारा पूरा का पूरा सरिया है, इसमें कोई ओवरलैपिंग नहीं दिया गया, ठीक है। तो ये स्ट्रॉन्ग जोन है, ठीक है। अब फिर ये वीक जोन क्रिएट हुआ तो ये भी एक स्ट्रॉन्ग जोन क्रिएट हुआ, तो इससे काउंटर होता जा रहा है, एक वीक जोन है तो एक स्ट्रॉन्ग जोन है, तो काउंटरैक्ट होता जा रहा है, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे अगर एक वीक जोन है तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग जोन है, ठीक है, यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग जोन है, ये एक वीक जोन है तो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग जोन है। तो मतलब हम लोग क्या वीक जोन को काउंटरैक्ट करते हैं staggered बार में, ठीक है। और अगर नॉर्मल पोजीशन होता है, अगर नॉर्मल तरीके से अगर प्लेस करते हैं स्टील बार को, तो क्या होता है कि एक ही जगह पे, एक ही जगह पे एक ही लेंथ का सारा का सारा स्टील काट देंगे और फिर उसके बाद वहीं पे ओवरलैपिंग दे देते हैं, इस तरीके से, इस तरीके से करके क्या ओवरलैपिंग दे देते हैं। अब इसमें क्या होता है कि अपना सारा का सारा जो ओवरलैपिंग होता है, सारा का सारा वीक जोन एक जगह पे क्रिएट हो जाता है और कहीं पे भी काउंटर होने का कोई चांस ही नहीं रहता है इसमें। तो इस वजह से ये वाला पोजीशन एकदम गलत है, ठीक है। इस तरीके से कभी भी प्लेसिंग मत करवाना स्टील बार्स का, बल्कि जो staggered बार का जो तरीका है इस तरीके से प्लेस करवाना स्टील को, आपका कॉलम बहुत ही सेफ रहेगा और फ्रेम स्ट्रक्चर बहुत सालों तक लास्ट करेगा, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग पूरी अच्छे तरीके से आप लोग समझ गए होंगे। अपना joggle, lap length, development length, bend deduction, staggered bar बहुत कॉमनली यूज़ होता है, हर जगह बिल्डिंग में यूज़ होता है ये, ठीक है। चाहे कोई स्काई स्क्रेपर्स हो या फिर कोई नॉर्मल सा घर हो, one G plus one two three four जितना भी हो, हर तरीके के बिल्डिंग में ये पांच कॉमन टर्म तो यूज़ होता ही होता है, ठीक है। और भी देखो, बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए मेरे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लो, मेरे वीडियो को जरूर से लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। चलो अब अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू।